इससे जो पिछली वीडियो हमने बनाई थी उसमें हमने बताया था कि ऐसे कौन-कौन से पोधे हैं जो इस गरसाथ की मुसम में उनकी कटिंग आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं उसी की कड़ी में एक नई वीडियो है उसकी कि उनकर इसको आप लगाएंगे कैसे कर टिंग स्कूर्ण तो हमने चुन लिए यह आप देख सकते हैं क्रोटोन हो गया मोगरा हो गया फाइकस हो गया और एक दो और गटिंग हैं तो यह सारी कटिंग हम सेलेक्ट कर ली हैं हमने लगाने के लिए कुछ cuttings मैंने पहले लगा दिये और बोगन बिलिया की भी cutting है ये भी मैं लगाऊंगा तो ये सारी cutting लेने के बाद बात आती है कि इनको कैसे लगाना है कैसी मिट्टीन को चाहिए कितना पानी देना है कहां पर इनको रखना है वो सारी जानकारी आज की वीडियो में आएगी तो वीडियो पर आप लास्ट तक बने रहे पूरी जानकारी के लिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजे और बैल आइकन को प्रेस कर दीजे ताकि आनी वाली जो और वीडियो जैं उनकी नोटिक्विशन आपको मिल जाएंगे तो आईए शुरू करते हैं वीडियो सबसे पहले तो मैंने आपको कटिंग दिखाई दी हैं कि सारी कटिंग मेरे पास रखी हैं अब इनको कटिंग को हमने जो कलम है जिस हिसाब से लगनी है उतनी बड़ी इनको काट लेना है और जैसे यह देखिए यह एक कटिंग है लग लगबग लगबग इसको यह देखिए यहां तक यह लगबग चार इंच बैठता है लिटा भर करेंश कि कौलंब आपको लेनी है कम से कम इससे छोटी कालम नहीं लेनी क्योंकि लगबग डेट दो इंचिस को मिट्टी में रखना है और डेट दो इंचिस को उपर रखना है और जहाँ पर इन की ये नोर्ट्स निकलते हैं वो ध्यान नखना है उनका कि वो जदा डामेज़ ना हो कटिंग साथ की हैलदी हो यही सारी चीज़े ध्यानने केính के बाद आप इसको हम cutting करकेंग करने के लिए मैंने इसको на कभाइंग करने के लिए देखिए जो जिसे cutting करते हैं इसमें एक चीज़ है की इसको ना पहले आपको जो sterilize कर लेना है और sterilize ढेंग करने का तरीका है वो यह है कि आप यहा तो sanitizer ले लिजी यह देखिए यह sanitizer है और एम फिर Hydrogen Proxide भी आप ले सकते हैं उसे भी अप steroize कर सकते हैं वो भी Antifungal का काम करता है तो इसको steroize कर लीजे ऐसे इससे क्या होगा कि आपकी جो cuttings हैं उसमें fungus नहीं लएगी तो यह मैंने इस्टेलाइज कर लिया है और अब इसकी कटिंग करते हैं अगर आप कुछ भी हो चाहे कांची लीजिए आप चाहे कोई विद्विव चार्प नायफ लिजे तो इस्ट्रिलाइज करना बहुत जरूरी है पहले तो इस्ट्रिलाइज मैंने कर लिया है इनकी कटिंग बनाते हैं यह देखें लगबग चार इंशी कटिंग हमने लेनी है और ऐसे इसको काट कर लेना है तो ऐसे यह देखिए यह मैंने इनको कट कर लिया है अब इनको जो जो इनकी यह आप देख रहे हैं ब्रांश इनके जो एक्स्टर लीव हैं पतिया वो सारी आपको अटानी है क्योंकि पतिया अगर इस पर रहने देंगे आप तो सारा जो पॉसन है वो पतियों में जाएगा और कटिंग्स की रोज नहीं होगी तो आइएस इसको अटाते हैं अब अब और दूसरी जो कटिंग्स है वो आप तो यह देखिए यह मैंने उनके पत्ते जो है वो अलग कर दी कटिंG से और दो कटिंग्स में त्यार होगी है है वो लेता हैं और उनके जो करद कर दे तो यह सारी कटिंग्स मैंने आप देखिए काट ली है सारी लगबग चार इंच की इनकी लंबाई है और इतनी ही लेनी है हमने और एक एक पत्ता मैंने पर छोड़ दिया है अब आती है बात जी देखिए यह मैं आपको दिखा रहता हूं कि जो पुरानी हमने कटिंग्स लगाई थी उनकी ग्रौत काफी अच्छी चल रही है और पत्ते भी उनपर काफी बड़े बड़े हो गए उनके और यह कलेर की थी कुछ गुडल की है कुछ यह कोलियस की है यह मौर पंखी की है तो सारी की ग्रौत अच्छी हो गई है अब आज की जो कटिंग्स लगाने का समय आ गया है तो पहले आपको दिखाते हैं कि कटिंग्स के लिए हमने यह लिया है रीवर सेंड नदी का जो रेत होता है वो लिया है और जो कलम हम लगाएंगे वो रीवर सेंड में ही जादा ग्रोत अच्छी होती है दो कारण है इसके एक तो यह की यह जो पानी है इसमें रुकेगा नहीं बिलकुल भी और ड्रेनियर सिस्टम करते आती है जिस वह इसमें ग्रोध नहीं हो पाती तो अगर मिटी लेंगे तो मिटी में फंगस के चांसिश जाता होते है तो रेत लेंगे इसमें जो ग्रोत है वह बहुत अच्छी आईगा सारी कलमे मर्ने जबः दो लगाई भी है तो कोई भी लिए है आप इसके ओपर एक छिड़काओ कर सकते हैं ऐसे छिड़काओ कर दिए ऊपर की लेयर और अब इसमें मिक्स कर दीजिए अच्छी तरह से तो इससे क्या होगा कि फंगस की जो स्टांसिज होते हैं थोड़े बहुत वह भी नहीं आएंगे और कि यह पूरा जो रेत है फंगस से फ्री हो जाएगा अब इसको हम भरेंगे जो हमने पॉली बैग लिए हैं जो खाली हम पेड़ ले का से पेड़ लाते हैं उनके जो पन्नी होती है फेड़ों की वह हम खाली करके रख लेते हैं तो यह अब काम आएंगी कर में लगाने के हाँ ऐसे करके हम सारी भर लेते हैं कि कर एक है तो सारी जो पनी Dilu पोली बैग उनमें अपनी जो मिटी है वह भर कर तयार कर लिए अब आती है कलम सको लगाने की बात और करम सको लगाने कि बात में जो सबसे पहले आता है कि रूटिंग हार्मोन हम क्या लें वैसे तो देखिए अगर आप रूटिंग हार्मोन नहीं भी लेंगे तो भी कल में चल जाती हैं लेकिन कुछ जो उनकी जड़े हैं वह ज्यादा से डवलप नहीं हो पाती तो इसलिए हम आज रूटिंग अगा फल्दी है और दालचिनी का पाउडर है है और सहद ये हाल्दी एně्ति-फंगर एंटि-ट्रल होता है सहद और दालचिनी जो है रूट्टिंग हार्मोन वी का काम करेंगे तो मैं आपको दिखा जैता हूं कि ऐसे आपको आदा चम्मच ये लेना है दालचीनी का पाउडर और आदा चम्मच आपने सैद लेना है दोनों चीजों को आपको मिलाना है मिलाने के बाद आपका रोटिंग हार्मोन तैयार हो गया तो सबसे पहले तो एक लगबग दो इंच के आसपास का हम सारी जो पनी है उनमें फोल कर लेते हैं ताकि जो कटिंग से वह आसानी से लगा सके लगा सके यह मैंने कर लिया है अब अपनी जो कटिंग है कलम जो बोलते हैं इनको उपर की तरफ तो इनमें आपको जो हल्दी है को अपलाई करना है ऐसे यह देखिए और नीचे की साइड आपने इसमें जो अपना रूटिंग हार्मोन है उसको अच्छी तरह से अपलाई कर देना है तो यह देखिए लगबक दो इंच के असपास यह मैंने निचे इसमें मिट्टे में कर दिया है कलम को और बाकी की सारी कलमें ऐसी लगा लेंगे और आपको दिखाते हैं यह एक और कलम है मेरे पास मोगरा की यह देखिए इसको भी ऐसी लगाना है तो ऐसे करके अब इनमें कटिंग्स तो सारी लग गई है इनमें पानी देने की बारी आई यह तो अलका-अलका इनमें पानी दे देते हैं यह देखिए और इनको मैंने न एक ही उसमें लगाया है यह सारे जो हैं एक ही प्लास्टिक की जो हमारे पास कैन थी उसके अंदर रख दिया है क्योंकि अगर सारे एक साथ रहेंगे कलमें तो इनके अंदर जो मोईस्चर है वो बना रहेगा कलम के अंदर मोईस्चर बहुत जरूरी है अगर मोईस्चर इनमें बना नहीं रहेगा तो जो हमारी कटिंग्स हैं वो ग्रो नहीं करेंगे और आपने देखा होगा नर्सरीज में भी एक क्यारी के अंदर ही सारे अपने बोधे रखते हैं ताकि उनका जो हुमिडिटी है मो बना रहे तो यह सारा आज पानी तो इसमें हो गया है अब तो यही सारी इंफर्मेशन देने के लिए आज का वीडियो था उम्मेद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा पसंद आया होगा अपने दोस्तों साथ जियर जरूर करिए तो तब तक आपका अपना ख्यार लगिए एक अगनी नई वीडियो में हम आपको कुछ और नई इंट्रेस्टिंग बाते बताएंगे तब तक आपका बहुत-बहुत तन्यवाद झाल